हाय फ्रेंड्स, मैं हूं rajwant pandey और हाजिर हूं हिंदी की एक नई वीडियो के साथ जो आपके ज्ञान को बढ़ाता है और आपके द्वारा की गई तैयारियों की आकलन करने में भी मदद करता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला प्रश्न है, त्र वर्ण किसके योग से बना है? आप चारों ऑप्शंस को देखेंगे और सही ऑप्शन का चयन करेंगे। यहाँ पर सही ऑप्शन है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि है? चारों ऑप्शंस को आप देखेंगे, अनाधिकार, स्थान, अमरूद व अनुकूल। अनुकूल गलत लिखा हुआ है, का पर दीर्घ का मात्रा रहेगा, तो सही ऑप्शन है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि नहीं है? यहाँ पर तीन गलत हैं और एक सही है, उसको आपको बताना है। ऑप्शंस हैं अध्ययन, आगामी, अधीन, उज्जवल। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, अधीन सही तरीके से लिखा गया है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धियां हैं? ऑप्शंस हैं अनाथा, गायिका, गोपी, नारी। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, नारी। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में समास संबंधी अशुद्धियां हैं? ऑप्शंस हैं आत्मपुरुष, एक तारा, इकलौता, निर्दोष। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, एक तारा। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में हलंत संबंधी अशुद्धियां नहीं हैं? ऑप्शंस हैं बुद्धिमान, भविष्यत, सच्चित या श्रीमान। इन ऑप्शंस को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे और सही आंसर बताएंगे। यहाँ पर सही आंसर है बुद्धिमान। यहाँ पर हलन संबंधी अशुद्धियां नहीं हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में चंद्रबिंदु संबंधी अशुद्धियां हैं? ऑप्शंस हैं अंगना, चांद, दांत या पहुंच। सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, पहुंच। अगला प्रश्न है, इनमें से अल्प विराम कौन सा है? ऑप्शंस हैं वह रोज आता है, यह हाथी है, धीरे धीरे या इनमें से कोई नहीं। तो अल्प विराम का इस्तेमाल वह रोज आता है यहाँ पर किया गया है, तो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, इनमें से योजक चिन्ह कौन सा है? यहाँ पर चार तीन चिन्ह दिए हुए हैं और अंतिम ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर सही ऑप्शन है सी, यह एक योजक चिन्ह है।
अगला प्रश्न है, संज्ञा के कितने भेद होते हैं? ऑप्शंस हैं दस, पाँच, सात या आठ। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी पाँच। संख्या के पाँच भेद होते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा संज्ञा के भेद हैं? यहाँ पर आपको बताना है संज्ञा के भेद कौन से हैं। ऑप्शंस हैं जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक या इनमें से सभी। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सा है? ऑप्शंस हैं लंबाई, श्याम, घर, सभा। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए लंबाई। लंबाई एक भाववाचक संज्ञा है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया है? ऑप्शंस हैं बुढ़ापा, कठोरता, सजावट या अपनापन। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए बुढ़ापा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी शब्द समूहवाचक संज्ञा है? ऑप्शंस हैं सोना, सभा, मिठास या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन आपको बताना है। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी सभा। अगला प्रश्न है, इनमें से लिंग के भेद कौन-कौन से हैं? ऑप्शंस हैं पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग या इनमें से सभी। तो सही ऑप्शन है इनमें से सभी, ऑप्शन डी। ये सभी लिंग के भेद हैं। अगला प्रश्न है, खटमल शब्द कौन सा जेंडर है? ऑप्शंस हैं पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन है पुल्लिंग, तो ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ऑप्शंस हैं गिलास, अदालत, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए गिलास। अगला प्रश्न है, पेंसिल शब्द कौन सा जेंडर है या कौन सा लिंग है? ऑप्शंस हैं पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन है स्त्रीलिंग, पेंसिल स्त्रीलिंग है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ऑप्शंस हैं खाट, घड़ा, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए खाट। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द कर्म कारक है?
ऑप्शंस हैं, पेड़ से फल गिरा, मैंने हरि को बुलाया, लड़का पेड़ से गिरा, हरि मोहन को रुपए देता है। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, मैंने हरि को बुलाया। यह कर्म कारक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks to all viewers.